राम राम किसान भाइयों, आइए आज बात करते हैं मिर्च की खेती कैसे करें। मित्रों, मिर्च एक नकदी फसल होती है जिसकी खेती के लिए अधिक लाभ कमाया जा सकता है। ये हमारे भोजन का एक अहम हिस्सा होती है। अगर स्वास्थ्य की दृष्टि से देखा जाए तो ये हमारे शरीर के लिए काफ़ी फायदेमंद होती है, क्योंकि इसमें vitamin A, C, phosphorus, calcium समेत कई कुछ लवण पाए जाते हैं। भारतीय घरों में मिर्च को अचार, मसालों और सब्जियों की तरह प्रयोग किया जाता है। किसान भाइयों को बता दें कि सब्जी के लिए शिमला मिर्च, सलाद के लिए hari mirch, अचार के लिए मोटी लाल मिर्च और मसालों के लिए सूखी लाल मिर्च की खेती करते हैं। hari mirch की खेती वैज्ञानिक तरीके से की जाए तो इसकी पैदावार अधिक हो सकती है। भारत में hari mirch का उत्पादन आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, उड़ीसा, तमिलनाडु और राजस्थान में किया जाता है। hari mirch में कैप्सेइसिन रसायन होता है जिसकी वजह से इसमें तीखापन रहता है। आज हम इस वीडियो में hari mirch की उन्नत खेती की जानकारी दे रहे हैं। अब बात करते हैं hari mirch की खेती के लिए जलवायु कैसी चाहिए। hari mirch की खेती के लिए गर्म और आर्द्र जलवायु की उपयुक्त रहती है। वैसे इसकी खेती हर तरह की जलवायु में की जा सकती है, तो वहीं उसके लिए ठंड ज़्यादा व गर्मी दोनों ही हानिकारक होती हैं। इसके पौधे को करीब 100 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों में उगाया जा सकता है। इसके अलावा hari mirch की फसल पर पाले का प्रकोप अधिक होता है। अब बात करते हैं उपयुक्त मिट्टी की। कौन सी मिट्टी hari mirch के लिए बढ़िया रहती है? hari mirch की फसल को सभी प्रकार की भूमि पर उगाया जा सकता है। ध्यान देने की बात यह है कि खेत में अच्छे से जल निकास हो सके, साथ ही जीवांश युक्त दोमट व बलुई मिट्टी उपयुक्त होती है जिसमें कार्बनिक पदार्थ की मात्रा अधिक हो। अब बात करते हैं खेत की तैयारी कैसे करें। किसान भाइयों, सबसे पहले भूमि को करीब 5 से 6 बार जोतकर और पाटा फेरकर समतल बना लेना चाहिए। ध्यान रखें कि जुताई करते वक्त गोबर की अच्छी पकी हुई खाद करीब 300 से 400 क्विंटल मिला देना चाहिए। इसके बाद उचित आकार में क्यारियां बना लेनी चाहिए। अब बात करते हैं उन्नत किस्मों की। किसान भाइयों को अपने क्षेत्र की अधिकतम पैदावार वाली किस्म का चयन करना चाहिए। इसमें खास रूप से ध्यान ये रखना है कि किस्मों में विकार रोधी क्षमता होनी चाहिए। hari mirch की उन्नत फसल तभी संभव है जब खेत में उचित प्रबंधन, अनुकूल जल और मिट्टी होगी। अब बात करते हैं नर्सरी और रोपाई का समय।
नर्सरी की लंबाई करीब 10 से 15 फीट और चौड़ाई करीब 2.25 से 3 फीट के बीच में होनी चाहिए। साथ ही पौधशाला की ऊंचाई करीब 6 इंच तक रखनी चाहिए। इसके बाद गहरी नाली बना लेनी चाहिए जो करीब 5 से 10 सेंटीमीटर के अंतर पर 2, 2.25 या 2.5 सेंटीमीटर गहरी हो। इसमें बीज बोएं। ध्यान रखें कि बीज की बुआई कतारों में ही करें, जिसका फासला करीब 5-7 सेंटीमीटर तक ही होना चाहिए। इसके अलावा पौधशाला के लिए उचित जल निकास, पेड़ के लिए छाया रहित भूमि होनी चाहिए। इसी के साथ पौधशाला को पाले से बचाने के लिए भी अच्छा प्रबंधन कर लेना चाहिए। अब बात करते हैं नर्सरी की देखभाल कैसे करें। ज़रूरत के हिसाब से पौधशाला में फव्वारे से पानी देते रहना चाहिए। गर्मियों में दोपहर के बाद एक दिन के अंतर से पानी छोड़ देना चाहिए, क्योंकि गर्मी के मौसम में एग्रोनेट का प्रयोग करने से भी भूमि में नमी जल्दी उठ जाती है। वर्षा के लिए जल निकास की समुचित व्यवस्था करनी चाहिए। इसके अलावा क्यारियों में से घास व कचरा साफ करते रहना चाहिए। अब बात करते हैं सिंचाई, निराई और गुड़ाई की। hari mirch की खेती में पहली सिंचाई पौध प्रतिरोपण के बाद कर देनी चाहिए। अगर गर्मियों का मौसम है तो हर 5 से 7 और सर्दी का मौसम है तो करीब 10 से 12 दिन में फसल को सींचना चाहिए। फसल में फूल व फल बनते समय सिंचाई करना जरूरी है। अगर इस वक्त सिंचाई नहीं की जाए तो फल व फूल छोटी अवस्था में गिर जाते हैं। ध्यान रहे कि मिर्च की फसल में पानी का जमाव भी न हो। अब बात करते हैं फल की तोड़ाई की। मित्रों, फल की तोड़ाई के लिए उपयुक्त समय के बारे में बात करते हैं तो फल की तोड़ाई, hari mirch के लिए तोड़ाई फल लगने के करीब 15 से 20 दिन के बाद कर सकते हैं। पहली और दूसरी तोड़ाई में करीब 12 से 15 दिन का अंतर रख सकते हैं। फल की तोड़ाई अच्छी पैदावार अच्छी तरह से तैयार होने पर ही करनी चाहिए। अब बात करते हैं अगर पैदावार की। अगर वैज्ञानिक तरीके से खेती की जाए तो इसकी पैदावार तकरीबन 150 से 200 क्विंटल प्रति हेक्टर और 15 से 25 क्विंटल प्रति हेक्टर सूखी लाल मिर्च प्राप्त की जा सकती है। दोस्तों, ये थी hari mirch की खेती के बारे में जानकारी। यदि आपको इसी तरह की खेती से संबंधित कोई जानकारियों की ज़रूरत हो तो हमारी चैनल dosathitv को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन ज़रूर दबा दीजिए, ताकि आने वाला हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप जानकारियां प्राप्त कर सकें। वीडियो पसंद आता है लाइक कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा सारे किसान भाइयों में, और कमेंट्स के द्वारा हमें ज़रूर पूछिएगा कि आज के वीडियो में आपको सबसे अच्छी बात कौन सी लगी। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा। राम राम।